अगर आपके coordination nomenclature में दो कॉम्प्लेक्स स्फीयर आ जाएं तब कैसे nomenclature करते हैं, उसका एक पैटर्न है, ठीक है ना। मैं दोनों पैटर्न आपको सिखाता हूँ। पहली बात क्या करेंगे, पहली तो ये बात याद रखिए कि पहला पार्ट क्या होता है कैटायनिक, दूसरा क्या है एनायनिक। हम प्लस माइनस तो नहीं डाल सकते क्योंकि हमें ये नहीं पता कि कितने पॉजिटिव चार्ज आएंगे कितने नेगेटिव आएंगे, मगर ये ध्यान रखना कि पहला क्या है कैटायनिक और दूसरा क्या है एनायनिक। इसलिए जो पहले के अंदर मेटल है उसका नेम की एंडिंग तो एज सच होगी, मगर जो मेटल एनायनिक पार्ट में पड़ा हुआ है उसकी नेम की एंडिंग किससे होगी, एट वर्ड से होगी, ठीक है। अब पहले इसको देख लेते हैं, यहाँ पे कितने लिगेंड्स हैं बेटा, छः, और यहाँ पे भी कितने हैं, छः। अगर आपके पास सेम नंबर ऑफ लिगेंड आ जाएं, ठीक है ना, तो आप जो भी मेटल दे रखा है उन दोनों को एक्स मान लेना। क्या कर लेना, एक्स मान लेना, क्योंकि इसमें मेनली मुश्किल है ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना। इसे एक्स ले लिया, इस पे जीरो, क्लोरीन माइनस टू, मगर यहाँ पे देखिए तीन है, तो यहाँ पे क्या हो गया थ्री एक्स, ये क्या हो गया जीरो, और यहाँ पे सिक्स है माइनस सिक्स, इसको भी हमने एक्स मान लिया, साइनाइड माइनस वन होता है सिक्स, नेट पे चार्ज क्या हो गया जीरो, तो four x equal to twelve, तो एक्स क्या हो गया मेरा प्लस थ्री, यानी यहाँ पे क्रोमियम और कोबाल्ट दोनों ही प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में। अब कैसे nomenclature करते हैं वो देख लीजिए। पहले ये आपको समझ आ गया सबको, सब कर दो इस चीज़ को, हाँ आ गया यहाँ तक समझ कर लोगे ये? चलिए अब लिखते कैसे हैं वो पैटर्न देखिए, इसके लिखने का पैटर्न भी थोड़ा सा हटके है, लेफ्ट टू राइट ही लिखना है। अब कोबाल्ट है, अमीन है, क्लोराइडो है। सबसे पहले क्या आता है अमीन, तो इसका नाम क्या हो जाएगा टेट्रा अमीन, डबल एम आएगा ध्यान रखना, टेट्रा अमीन। फिर डाई क्लोराइडो, क्लोराइडो, फिर कोबाल्ट नॉर्मली आएगा। ऑक्सीडेशन स्टेट अभी आपने निकाली है थर्ड। अच्छा एक साथ लिखना है, मेरे पास यहाँ पे जगह नहीं है, समझ रहे हो ना मेरी बात, ये नहीं करना आपने कि भाई ऐसे कर दिया। चलो अब यहाँ पे तो मैं चेंज कर सकता हूँ, तो एक साथ ही करेंगे, ठीक है। तो tetra amine di chlorido cobalt third. अब फिर अगले पे आ जाइए। अब यहाँ पे क्या है साइनाइड, कितने हैं सिक्स हैं, हेक्सा साइनाइडो, और फिर क्या है क्रोमेट। यही चीज़ बस यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे गलती करते हैं। ऑक्सीडेशन स्टेट ध्यान रखना है, पहला पार्ट क्या है कैटाइनिक और दूसरा पार्ट क्या है एनाइनिक, तो इसका नाम क्या हो गया, हाँ तो क्रोमेट थर्ड ही लिखे बेटा, ठीक है ना, तो क्रोमेट थर्ड आपका आ जाएगा। ये कब करने हैं अगर दोनों के नंबर ऑफ लिगेंड सेम है। जैसे यहाँ पे भी देखें हम, यहाँ पे दो अमीन है दो साइनाइड है, इन दोनों को एक्स मान लेंगे, X zero X minus two zero, two x equal to two, x क्या हो गया प्लस वन, यानी यहाँ पे सिल्वर क्या है प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है। क्लियर है। अब क्या करेंगे बेटा हम, ऑक्सीडेशन स्टेट तो हमने निकाल ली, अब डाई अमीन double N, silver, ठीक, फिर डाई साइनो या साइनाइडो। अब यहाँ पे क्या आएगा बोलो, सिल्वर के केस में क्या होता है, एट जब अर्जेंटेट, ठीक है ना, अलग है, सिल्वर एट मत कर देना, तो मैंने आपको बता रखा है अर्जेंटेट। और ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ जाएगी, फर्स्ट। और यहाँ पे भी सिल्वर के ब्रैकेट में ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आएगी, फर्स्ट, ठीक है ना, ऑक्सीडेशन स्टेट फर्स्ट है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, di amine silver first, di cyanido argentate first. तो ये आपको चीज समझने वाली है। यहाँ तक बताओ जो चीज ना समझ पर। तो di amine silver first, di cyanido argentate first, ये इसका nomenclature. तो ये हमने क्या सीखा बेटा कि अगर सेम नंबर ऑफ लिगेंड आ जाते हैं तो उस केस में ऑक्सीडेशन स्टेट हम कैसे निकालते हैं। लिख लिया आप सबने, हैं? और जो बच्चे वैसे देख रहे हैं स्क्रीनशॉट ले ले इसका, कर दो रब। अब हम क्या करेंगे, अगले को ध्यान से देखिए, इसमें क्या है, थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पे कितने लिगेंड्स हैं, सिक्स, और यहाँ कितने हैं, फोर। अब यहाँ पे आपको हिट एंड ट्रायल मेथड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब हिट एंड ट्रायल मेथड कैसे इस्तेमाल करते हैं वो सीख लीजिए। हमें नहीं पता कि यहाँ पे कितना पॉजिटिव आएगा कितना नेगेटिव आएगा। अब थोड़ा सा यहाँ पे आईक्यू लेवल का भी इस्तेमाल करना पड़ता है अगर डिफरेंट आ जाए तो। जैसे मान लो मैंने यहाँ किया प्लस वन और यहाँ किया माइनस वन, ठीक है, किसी एक को कर लो, x minus four equal to minus one, तो प्लेटिनम क्या आ जाएगा, प्लस थ्री। अब प्लेटिनम प्लस थ्री होता है क्या, प्लेटिनम या तो प्लस टू होता है या प्लस फोर होता है, इसका मतलब यहाँ प्लस वन माइनस वन नहीं आएगा। फिर हम क्या करें सर, यहाँ पे अब क्या करें, ये वाली बात तो बनी नहीं, तो अब हम क्या करेंगे, इधर प्लस टू इधर माइनस टू कर लीजिए, x zero minus two equal to plus two, x क्या आ गया प्लस फोर, यानी यहाँ पे जो प्लेटिनम है वो प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में है। और इस केस में क्या करेंगे, x minus four equal to minus two, x equal to plus two, यानी यहाँ जो प्लेटिनम है वो प्लस टू में। यही खासियत है और यही थोड़ी सी डिफिकल्टी भी है इस पैटर्न की। हर एक बच्चा नहीं कर सकता, जिसने कर रखा है वही कर पाएगा, समझ रहे हो। अब इसका नोमन, अब nomenclature मुश्किल नहीं है, बाकी तो सारा इजी है। Tetra amine di chlorido platinum, oxidation state four, ठीक है, फिर tetra chlorido प्लेटिनेट। यही चीज़ सीखनी है बेटा, ऑक्सीडेशन स्टेट सेकंड। अब यहाँ पे दोनों डिफरेंट है। नेक्स्ट लेवल देख लेते हैं। अब खुद करोगे क्या थोड़ा सा? पहले वाले में क्या है, सेम लिगेंड है, फटाफट ऑक्सीडेशन स्टेट खुद निकालो। पिरिडीन क्या होता है, जीरो, न्यूट्रल लिगेंड है, सीएल पे क्या होता है, माइनस वन। का फटाफट नाम मुझे बता दीजिए। चार हैं तो क्या हो गया, टेट्रापिरिडीन, यही लिखा है, टेट्रा पिरिडीन, ठीक। अब ये प्लेटिनम है, प्लेटिनम, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या निकाली तुमने, सेकंड, फिर टेट्रा क्लोराइडो, ठीक है, और फिर क्या हो गया, प्लेटिनेट, ऑक्सीडेशन स्टेट सेकंड। तो इसमें मुश्किल क्या था, इतनी देर से बैठे क्या हो फिर? Tetrapyridine platinum second, tetrachlorido platinate second. अब हम बात करते हैं अगले की। अब ये अपने आप में अभी तक का जो मैं मानता हूँ कि मुश्किल आया था वो ये आया था, और सीबीएसई के कंपार्टमेंट पेपर के अंदर ये क्वेश्चन आया था। फर्स्ट अटैम्प्ट में क्वालिफाई हुए तो अच्छा है, हमेशा कंपार्टमेंट का पेपर डिफिकल्ट आता है, ये बात ध्यान रखें। तो भगवान ना करे किसी कंपार्टमेंट आए, मगर आती है बच्चों की, जब नहीं पढ़ेंगे पूरे साल तो क्या होगा। अब यहाँ पे क्या कर रहे थे बेटा, यहाँ पे देखो सिक्स लिगेंड्स हैं, यहाँ पे क्या है, फोर है। फिर वही वाली बात, hit and trial, plus one minus one. अब इसको यहाँ पे निकाल के देखो जिंक की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ रही है, थ्री, थ्री आ गई ना, पॉसिबल है क्या, नहीं, यानी प्लस वन प्लस टू काम नहीं चलेगा। फिर अगला क्या करें, plus two and minus two. अब जिंक की क्या आएगी, सेकंड, यस होता है तो कर दो। अब क्या हो गया, x zero minus one equal to plus two, तो एक्स क्या हो गया, प्लस थ्री। जिंक की बात करें, x minus four equal to minus two, x equal to क्या हो गया, plus two, zinc plus two. तो जिंक क्या है बेटा, प्लस टू में है यहाँ पे, और कोबाल्ट क्या है इसमें, प्लस थ्री में है। बाकी तो nomenclature इजी है। क्या हो गया, पेंटा अमीन आइसोथायोसाइनेटो, एनसीएस है ना, सीएनएस होता तो थायोसाइनेटो, एनसीएस है तो आइसोथायोसाइनेटो। और फिर क्या आ गया हमारा, क्रोमियम, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आएगी, थर्ड। फिर क्या आ गया, टेट्रा क्लोराइडो, और फिर जिंकेट, फिर क्या आ जाएगा, जिंकेट, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ये आपका क्या हो गया, तो ये मैंने आपको सिंपली वे में बता दिया कि किस टाइप से अगर दो कॉम्प्लेक्स स्फीयर आएंगे तो उनका nomenclature करते हैं।